पिछले एक साल में मुझे काफ़ी सारे कैंडिडेट का ईमेल आया है कि मेरी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो रही है, मुझे मिल नहीं रहा है, सब जगह से लोग ना बोल रहे हैं, मैं इतना क्वालिफाइड हूँ फिर भी मुझे नहीं मिल रहा है। कुछ लोग बोलते हैं कि मैं एजेंसी की हेल्प से आ रहा हूँ, फिर एजेंसी भी ये चीज़ नहीं दिलवा रही है, उनसे भी नहीं हो पा रहा है। आखिर ये क्यों हो रहा है आजकल? एक साल के अंदर हाउस बिल्डिंग के सिनारियो में क्या चेंज हुआ है? हम पूरे वीडियो में यही डिस्कस करेंगे ताकि आपको अपने फ्यूचर डिसीजन लेने में आसानी रहे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर Swapnil है और Elite Ideas by Swapnil में आप सबका स्वागत है। मैंने जब चैनल शुरू की थी तब ये बात बताई थी कि germany को जो है अपना देश चलाने के लिए हर साल जो है वो चार लाख फॉरेनर चाहिए। ये बात जो है वो अभी भी चेंज नहीं हुई है। अभी भी जो है germany के अंदर बहुत सारी वर्कर की शॉर्टेज है। हाउस बिल्डिंग के काफी सारे प्लेसेस हर साल जो है वो सीट्स खाली जाती है। फिर प्रॉब्लम क्या है, सीट खाली जा रही है फिर भी लोगों को क्यों नहीं मिल रहा है? उसके जो है वो तीन मेन रीजन है। सबसे पहला रीजन है rule change. इस साल के जुलाई के अंदर गवर्नमेंट ने हाउस बिल्डिंग प्रोवाइडर के लिए एक नया rule बनाया है। अगर आप किसी कैंडिडेट को फॉरेन कंट्री से लाते हो, उनकी इंटीग्रेशन की जो है वो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो वो कंपनी की होती है। अभी इंटीग्रेशन क्या होता है, तो जैसे आप यहाँ पे आते हो, आपको शुरुआत में कुछ पता नहीं होता कि लाइफ इन germany कैसी है, कैसे सब कुछ करना है, यहाँ पे बैंक अकाउंट कैसे खोलना है, सिटी रजिस्ट्रेशन की क्या सिनेरियो है, एजेंटूर ऑफ आर्बाइट के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। ये सारी जो इंटीग्रेशन प्रोसेस जो है, ब्यूरोक्रेसी, वो सारी चीज़ें जो है आपकी एग्जीक्यूशन होनी चाहिए, उसके बिना काम आगे नहीं बढ़ता। 99% लोग जो है वो ये बात को लेके क्लूलेस होते हैं और आप अगर रैंडम एजेंसी की हेल्प से आते हैं, उनको भी india में बैठ के या फिर अपनी कंट्री में बैठ के मालूम नहीं होता कि यहाँ पे क्या चल रहा है और कैसे ये सारे सिस्टम कर रहा है। वो सिर्फ आपको भेज देते हैं और काफ़ी सारे कैंडिडेट को फिर यहाँ पे आके जो है वो बहुत तकलीफ पड़ती है, उनको कुछ मालूम नहीं होता कि कैसे आगे बढ़े, किसकी हेल्प ले, क्या करे। ये सारी चीज़ें जो है वो इमिग्रेशन ऑफिस के ध्यान में आई हुई है। तो उसकी वजह से जो है अभी इमिग्रेशन ऑफिस ने बोल दिया है अगर आप किसी भी कैंडिडेट को यहाँ पे लेके आओ तो आप प्रॉपरली लीगल वे से लाओ और लीगल वे से उनको पूरी तरह इंटीग्रेट करो, फिर साइड बाय साइड अपना हाउस बिल्डिंग या जॉब या जो भी पोजीशन पे आप आते हो तो वो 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 सब चीज़ जो है आपको कर सकते हो। इंटीग्रेशन की जो प्रोसेस जो है ये अभी पूरी जो जॉब गिवर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई है। तो ये जो काफ़ी सारे जो स्कैम चल रहे थे कि काफ़ी सारे जॉब गिवर जो है वो आपको हाउस बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्ट तो दे देते हैं, ठीक है, और जो मैंने बात की थी कि स्कूल में एडमिशन नहीं करवाते और यहाँ पे आके सिर्फ आपसे काम करवाते रहते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो है वो इससे काफ़ी मुश्किल हो गई है। जब ये rule change हुआ उसकी वजह से एम्प्लॉयर जो होते हैं, ठीक है, वो इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर लेना नहीं चाहते। काफ़ी सारी न्यू कंपनीज है, ठीक है, और छोटी जगहों पे कंपनीज है जिसने अभी तक फॉरेनर्स के साथ डील नहीं किया है और उनके पास काफ़ी खाली जगह पड़ी होती है, तो वो लोग जो है वो ये सारी चीज़ों में पढ़ना नहीं चाहते क्योंकि उनको ये सारी चीज़ें मालूम नहीं होती, वो जानते नहीं कि फॉरेनर्स कौन है, कैसे होंगे, क्या करेंगे। इतनी सारी झंझट या ब्यूरोक्रेटी के अंदर जो है वो इतना टाइम किसी के पास नहीं होता, ऑलरेडी वर्कर की शॉर्टेज है, ये सारा काम करने के लिए एक और बंदे को रखना पड़े, ये सारी चीज़ें जो है वो उसकी वजह से कंपनी फिर बोलती है कि इसकी इससे अच्छा तो भले सीट खाली जाए पर ये सारी झंझट में नहीं पड़ना है। ये एक पहला प्रॉब्लम है कि जिसकी वजह से ये इश्यू आ रहा है। दूसरा रीज़न जो है वो है Over-Smartness. अभी ये क्या है तो बेसिकली सबको धीरे धीरे मालूम हो गया है कि जैसे आपकी ausbildung आप किसी भी ब्रांच में लो, लेकिन बाद में जो है आप ये ausbildung change कर सकते हो। अभी इसमें क्या हुआ है कि काफ़ी सारी एजेंसीज और काफ़ी सारे लोगों ने क्या किया है कि जैसे भी जैसे कोई अच्छे कैंडिडेट हो, डिजर्विंग कैंडिडेट हो, जिसको टेक्निकल ब्रांचेस में करना है या तो कोई स्पेसिफिक ब्रांचेस के अंदर ausbildung करना है, तो वो आपको फॉरेन में बैठ के जो है वो मिलना काफ़ी मुश्किल है। ऐसे सिनारियो में लोग लोग और फिर एजेंसीज क्या करती है कि लोगों को कहती है कि चलो आप यहाँ पे किसी भी ब्रांच के हेल्प से किसी भी जगह पे मिल गए ausbildung एक बार आप यहाँ पे आ जाओ, आप छः आठ महीने या एक साल तक ही ख़त्म करो और उसके बाद जो है आप यहाँ पे आने के बाद खुद ही ढूंढ लो, क्योंकि अगर आप यहाँ पे पर्सनली हो आपको कोई भी ausbildung की ब्रांच मिलना बहुत ईजी हो जाता है, क्योंकि आप ऑलरेडी इंटीग्रेटेड हो, आप पर्सनली इंटरव्यू के लिए जा सकते हो, आपके पास ये लोग जो है वो ट्रायल पीरियड में काम भी करवा सकते हैं। उसकी वजह से जो है वो जो डिसीजन लेने में एम्प्लॉयर को बहुत ईजी रहता है। बहुत सारे लोगों ने ये पिछले साल किया कि किसी भी ब्रांच में आए, ठीक है, और यहाँ पे आके फिर ausbildung change कर लिया। अभी उसकी वजह से क्या हो रहा है कि एम्प्लॉयर को ये चीज़ें मालूम पड़ने लग गई है कि लोग ओवर स्मार्ट वे से आ रहे हैं, उनको सिर्फ एंट्री पॉइंट की तरह यूज़ कर रहे हैं। जब आप पूरा इंटीग्रेशन प्रोसेस करवाते हो, इसमें चार छः महीने लग जाते हैं, दो तीन हज़ार यूरो का खर्चा हो जाता है। वो सारी चीज़ जो है कंपनी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है, आपका इंश्योरेंस और वो सारी चीज़ें। जैसे ही ये इंटीग्रेशन का प्रोसेस ख़त्म होता है और जब एक्चुअली में कंपनी को ज़रूरत होती है उस टाइम पे जो है लोग ausbildung change कर देते हैं। यहाँ पे ऐसे सिस्टम नहीं है कि भाई सिर्फ ausbildung करके किसी को छोड़ दिया। यहाँ के लोग जो है किसी को अगर ढूंढते हैं, अगर ausbildung देते हैं तो उनको ये आशा होती है कि आप जो है वो पूरी ज़िंदगी उनके साथ रहे, एक फैमिली बन के रहे, उनके साथ काम किए करे, अपना ग्रोथ और कंपनी का ग्रोथ करे। लोग जो है ये बातें नहीं समझते। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि भाई यहाँ पे चलो पचास यूरो ज़्यादा मिल रहे हैं, सौ यूरो ज़्यादा मिल रहे हैं, शिफ्ट कर दिया। ये सारी चीज़ों की वजह से जो है वो कंपनी को बाद में बहुत तकलीफ होती है, पूरी मेहनत की हुई है और फिर बाद में उसका फ़ायदा नहीं होता। ये बातें जो है अब सारी कंपनी समझने लग गई है और सबको पता चलने लग गया है। मेरे भी पार्टनर से उन्होंने भी मुझे बताया कि पिछले साल ये सारी चीज़ें हुई है। वो लोग भी जो है अभी रिक्वायरमेंट नहीं डाल रहे हैं कि नहीं हमें फॉरेन से नहीं चाहिए, हम खाली रहने देंगे या तो फिर यहाँ से कोई भी कैंडिडेट आएगा उनको ले लेंगे, पर हमें जो है इस तरह से नहीं करना है। ये दूसरा रीज़न था। तीसरा रीज़न है Immigrants और Students. हम सबको मालूम है कि पिछले दो दो तीन साल से जो रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है उसकी वजह से जो बहुत सारे यूक्रेनर लोग जो है वो germany के अंदर एज इमिग्रेंट आए थे पिछले एक दो साल में, वो लोग जो है वो बेसिकली थोड़े मेहनतू लोग हैं। उन्होंने फिर यहाँ पे आके लैंग्वेज सीखी पिछले एक साल में और इंटीग्रेशन प्रोसेस पूरी कंप्लीट की और अभी जो है पिछले साल में वो लोग पूरी तरह तैयार हो गए और उन्होंने एक वर्कफोर्स क्रिएट की। काफ़ी सारी जो ausbildung की जो जगह है जो है वो बड़ी बड़ी सिटीज़ में उन्होंने जो वहाँ पे जाके फील कर दी। हाँ ऑन पेपर तो बहुत सारी खाली चीज़, खाली जगह दिख रही है। मोस्टली जो है ये सारे ausbildung जो फॉरेनर्स को बुलाते हैं वो बड़ी सिटीज़ में लोग ऑलरेडी इस इस चीज़ में काम कर चुके हैं तो उनको मालूम होता है कि कैसे करना है और कैसे नहीं करना है। वो बड़ी सिटी वाले लोग ही मोस्ट ऑफ द टाइम जो है आपको बुलाते हैं। अभी इस चीज़ की वजह से क्या हुआ है कि जो बड़ी सिटीज़ की जो जगह है जो है वो मोस्टली ये Immigrants और Students लोग उन्होंने आके फील कर दी है। इसकी वजह से जो छोटी जगह पे है वो जगह पे खाली बची है ausbildung की प्लेस और वहाँ पे जो है ये लोग डेयरिंग करना नहीं चाहते ये सब चीज़ करने के लिए। तो ये जो ऐसा फिनोमिनन हो गया है कि जगह तो खाली है पर चांस कोई नहीं लेना चाहता। ये एक Immigrants है और दूसरे Students. आपने हमेशा पढ़ा ही होगा कि ऑनलाइन की पिछले एक साल में germany के अंदर मैक्सिमम अमाउंट ऑफ स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे आए, बैचलर्स, मास्टर्स और वो सारी चीज़ें करने के लिए या कोई भी कोर्स को लेके और वो सारी चीज़ों में उनको भी जो है वो साथ में वर्क परमिट होती है ट्वेंटी आवर्स पर वीक की। ये जो रेस्टोरेंट्स और वो सारी जो जगह जो है जिसमें लोग ausbildung के लिए आते थे वहाँ पे उनको डायरेक्टली पार्ट टाइम जॉब करने के लिए Students मिल जाते हैं, तो वो ausbildung की पोजीशन ही ओपन नहीं करते। वो कहते हैं कि हम स्टूडेंट से ही काम चला लेंगे, क्यों ausbildung के अंदर इतना लंबा ट्रेनिंग देना है, उसके बाद फिर रहे ना रहे बंदा, वो सारी चीज़ों की वजह से जो है उन्होंने ausbildung की प्लेस ही कम कर दी, क्योंकि उनको आसानी से Students और वो सारे लोग पार्ट टाइम जॉब के लिए मिल रहे हैं। ये जो है बहुत ही स्ट्रेंज हो चुका है यहाँ पे। मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में आपको सिखाया कि आप खुद जो है वो ausbildung के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वो ऑप्शन तो हमेशा हमेशा आपके लिए ओपन ही है, आप अपने आप से ट्राई कीजिए। मैंने सारे वीडियो बनाए हैं application process के ऊपर, इंटरव्यू के ऊपर, वो तीनों को ठीक से देख लीजिए, अपनी प्रोफाइल बनाइए और अपने आप कीजिए। एजेंसी भी आपकी हेल्प कर सकती है, पर गारंटी कोई नहीं दे पाएगा आज के टाइम में कि आपको यही ब्रांच में मिलेगा और इसी ब्रांच में मिलेगा और यही करना होगा। ये सारी चीज़ें जो है वो कोई भी गारंटी नहीं दे पाएगा। कोई देता है तो भी वो आपको स्कैम कर रहा है या तो फिर आपको उल्लू बना रहा है। ये सारी चीज़ें जो है वो समझना ज़रूरी है। अभी ये चीज़ को हम लोग नेविगेट कैसे करें, रास्ता क्या बचा है अभी, वो जो है उसके ऊपर मैं थोड़ा रिसर्च कर रहा हूँ। आपको उसके रिलेटेड जो है मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कि आपको ये चीज़ को कैसे नेविगेट करना है, कौन से ऑप्शन आपके पास बचते हैं अगर आपको सक्सेसफुली ausbildung लैंड करना है। आप बने रहिए मेरे चैनल के ऊपर, जरूर नोटिफिकेशन का बेल बजाइए, जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप जो है इन्फॉर्मेशन मिस नहीं करोगे। आई होप ये वीडियो में आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिली है। अगर आपको कोई ausbildung के रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप मेरा जरूर कॉन्टैक्ट कीजिए, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Till then have a nice day.